आपका होसला, आपकी इच्छा सक्ति पूरा देश बड़े आदर के साथ देख रहा है। आपकी स्रद्दा को ले करके बंगार के मेरे भाई बहन डट करके खड़े हैं। आपका यही होसला, आपका यही जोश ममता दीदी की इस अत्याचारी सत्ता को एतने एक दिन जड़ से उखार देगा। साथियों कलकासा की तस्वीरें पूरे देश ने देखी है। आज पूरे देश में इसकी चर्चा हो रही है। भाई और बहनों, पर्सिम मंगाल में बीजेपी की लहर से यह दीदी गबरा गई है। और गबराई हुई दीदी की सतर पर उतराई है, यह भी देश और दुनिया देख रही है। मंता दीदी ने दो दिन पहले ही एलान किया था। और उन्हें कहा था, कि वो इंच इंच का बदला लेगी। यह उन्होंने सार्व जनी क्रुप से गोशित किया था। और उन्होंने अपना जो एजन्डा गोशित किया था। उसको देखिये, 24 गंटे के बीतर ही भारतिये जनता पार्टी के राष्टिये जक्ष्टर बायमित साजी पर हमला करवा दिया। उनके रोड़ सो पर हमला करके हिंसा पराकर दराने की बर्सक कोशित की गई। हिंसा के बाद दीजी आप और आपके दरबारी जीस तरह की राजनीती कर रहे हैं। उसकी पोल युनिवर्सिटी के चात्रों ने ही खोलनी शुरू कर दी है। दीदी जिस लोग तंत्र ने आपने आज चो हार करकर रखा है। याद करिए जिस लोग तंत्र ने आपको इतने मान से इतने सम्मान से इतने भरोचे से मुख्यमंत्री का पद दिया था। आज सत्ता के नशे में दीदी आप उसी लोग तंत्र का गला गोटने पर उतारू है। दिदी अरे सत्ता तो सेवा का माध्यम होती है। आप सत्ता और जनता को अपना गुलाम समझने की भूल कर रही हो। दिदी जनता को दोखा आप दो। चिठफन के नाम पर गरीब के पैसे लुटो आप ही लुटो। परस्ताचारियों को बचाने के लिए दर्ली पर बैठो आप खुद जाके बैठो। और जाप पच्चिम मंगाल की जनता आपसे हिसाम मांगे तो आप गालियां देने पर उतराई। दमकियां देने लगी। हिंसा आगदिनी कराने लगी। लेकिन क्या लगता है आपको आपकी गाली और धमकियों से मोधी डर जाएगा। ममता दिजी आसानी से डिगने वालों में यह मोधी नहीं है। आपको यह पता नहीं है कि मोधी का रक्षा कबाथ 130 करोड देश वासी है। मेरे लिए तो देश के करोड़ों साती ही अपने है। मैं उनके लिए ही मैदान में हूँ। और इसलिए दिदी आपकी गालिया और धमकियों का अशर मुझे नहीं होता है। साथियों, दिदीर चोके ओहंकारे परदा। दिदी बंगाली बद्रलोग की पुरी परंपना को तार तार कर रही है। आज दिदी अपनी ही परचाई से डर रही है, काप रही है। बुख्राई हुई है, काकि इस बार उनकी जमीन खिसक गई है। आज मंगाल के चप्पे चप्पे से एक ही आवाज आ रही है। 2019 साफ यानि 2019 में ही दिदी का पत्ता साफ होने जा रहा है। 2019 साफ और भाईयों बैनों पस्चिम मंगाल में दीदी जिस तरफ भड़की हुई है। हिंसा कर रही है। उसने एक और बाच पस्च कर दी है। पस्चिम मंगाल के लोगों क्या सिर्वात से इस बार देश में भाजपार। अकेले अपने दम पर और दिदी ये मेरे शब्द लिख करके रखो। पांचवे शक्षे चरण के मत्दान में ही जितने सर्वे आये हैं। जितने ओपिनियन आये हैं। भाजपा को पूर्ण बावमात केली भाजपा को पूर्ण बावमात देश बरते आवाज उठी है। लेकिन दीदी आपकी बगलहर देख करके और बंगाल का जन समर्चन देख करके आज मैं बंगाल की धर्ति पर से कह रहा हूँ। कि अब बंगाल हमें पूर्ण बावमात से आगा हुए। तिन सो सीटे पार करवा के रहेगा ये पुरा देख रहा है। यानि बीजेपी तिन सो सीट पार कर जाएगी और बंगाल इसमें बहुत बड़ी भूमिका रहने वाली है। और आप ये भी अंदाइडा लगा सकते हैं कि जब अकेली बीजेपी तिन सो पार कर लें तो फिर एंडियों को तो और भी ज्यादा सीट मिलने जाएगी।